नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारा YouTube channel English teaching point पे वेलकम है। आज के सेशन में हम लोग 12th class 100 marks english prose और poetry सेक्शन के ऑल चैप्टर्स, उनके राइटर्स के नेम, उनके पोएट्स के नेम, उनके डीओबी डेट ऑफ बर्थ, उनके डीओडी डाइट डेट और वे किस कंट्री से बिलोंग करते थे या करते हैं, इस पर डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आज का सेशन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आप जानते हैं कि मैच द फॉलोइंग 5 मार्क्स का पूछा जाता है, जिसमें आपको राइटर्स के नेम और चैप्टर्स के नेम को मैच करना होता है और डीओबी और डीओडी से रिलेटेड, मतलब डेट ऑफ बर्थ और डेट ऑफ डाइड से रिलेटेड 5 टू 10 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। तो आज का सेशन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। आप यदि बोर्ड एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स प्राप्त करना चाहते हैं तो आज का सेशन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुरू करते हैं आज का सेशन 12th class 100 marks english prose section का first chapter Indian civilisation and culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति, महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया है। महात्मा गांधी का जन्म 1869 में हुआ था, 1869 में हुआ था and he was died in 1948, 1948 को वे इस दुनिया से चल बसे। ही बिलोंग टू इंडिया, वे इंडिया से बिलोंग करते थे। He is known as father of nation, वे राष्ट्र के पिता के रूप में जाने जाते हैं। Second chapter Bharat is my home, Bharat मेरा घर है, यह एक स्पीच है और यह स्पीच डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा दिया गया था जब वे 1967 में राष्ट्रपति पद का शपथ ले रहे थे। डॉक्टर जाकिर हुसैन का जन्म अठारह सौ संतानवे में हुआ था और उनका निधन 1969 में हुआ था जब वे आम दिनों की तरह राष्ट्रपति कार्यालय में अपना काम निपटा रहे थे। वे भी इंडिया से बिलोंग करते थे। Third chapter a pinch of snuff, a pinch of snuff, it is a short story, यह एक लघु कथा है। रिटन बाय मनोहर मालगांवकर, जो मनोहर मालगांवकर के द्वारा लिखा गया है। मनोहर मालगांवकर का जन्म 1913 में हुआ था, 1913 में हुआ था and he was died in 2010, 2010 में उनका निधन हुआ था और वे भी इंडिया से बिलोंग करते थे। हमारा जो फोर्थ चैप्टर है आई हैव अ ड्रीम, यह भी एक स्पीच है और यह speech Martin Luther King junior के द्वारा दिया गया था। उनका जन्म 1929 में हुआ था, 1929 में हुआ था and he was died in 1968 और वे अमेरिका से बिलोंग करते थे। Fifth chapter ideas that have helped mankind, यह चैप्टर बर्ट्रेंड रसल के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1872, अठारह सौ बहत्तर में हुआ था and he was died in 1970, 1970 में उनका निधन हुआ था और he belong to United Kingdom, वो इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। सिक्स चैप्टर द आर्टिस्ट या सीगा नोया के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म अठारह सौ तिरासी में हुआ था, उनका निधन 1971 को हुआ था और वे जापान से बिलोंग करते थे। Seventh chapter a child is born यह जर्मनी गेयर के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1939, उन्नीस सौ उनचालीस में हुआ था और अभी वे अलाइव हैं। उनकी उम्र 81 ईयर्स है और वे ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं। Chapter number 8 how free is the press, how free is the press D L Sayers के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1893, अठारह सौ तिरानवे में हुआ था और उनका निधन 1957, उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। वे इंग्लैंड से बिलोंग करते थे, यूनाइटेड किंगडम से बिलोंग करते थे। Chapter number 9 the earth, the earth H E Bates के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1905, 1905 में हुआ था और उनका निधन 1974, 1974 को हुआ था। वे भी इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। Chapter number 10 India through a traveller's eye Pearl S Buck के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1892, अठारह सौ बिरानवे में हुआ था और उनका निधन 1973 को हुआ था। वे चाइना से बिलोंग करते थे। Chapter number 11 a marriage proposal, a marriage proposal Anton Chekhov के द्वारा लिखा गया है। उनका जन्म 1860, 1860 में हुआ था और उनका निधन 1904, 1904 को हुआ था। वे रशा से बिलोंग करते थे, रूस से बिलोंग करते थे। प्रोज सेक्शन आपका कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट करते हैं poetry सेक्शन। poetry सेक्शन का जो फर्स्ट चैप्टर है sweetest love I do not go, यह जॉन डन के द्वारा लिखा गया है। जॉन डन का जन्म 1572, 1572 में हुआ था and he was died in 1631, 1631 को उनका निधन हुआ था। ही बिलोंग टू इंग्लैंड, वह इंग्लैंड से बिलोंग करते थे, लंदन से बिलोंग करते थे। हमारा जो चैप्टर नंबर poetry सेक्शन का सेकेंड है सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, यह वाल्ट विटमैन के द्वारा लिखा गया है। इनका जन्म 1819, 1819 में हुआ था and he was died in 1892, अठारह सौ बिरानवे को इनका निधन हुआ था। He belong to America, USA, way USA से बिलोंग करते थे, अमेरिका से बिलोंग करते थे। poetry सेक्शन का जो थर्ड रिलेशन है now the leaves are falling fast, now the leaves are falling fast, यह डब्ल्यू एच ऑडेन के द्वारा लिखा गया है। डब्ल्यू एच ऑडेन का जन्म 1907 1907 में हुआ था and he was died in 1973 1973 को इनका निधन हुआ था। He belong to United Kingdom New York way New York से बिलोंग करते थे। हमारा जो चैप्टर नंबर फोर्थ है poetry सेक्शन का ऑड टू ऑटम ये जॉन किट्स के द्वारा लिखा गया है। जॉन किट्स का जन्म 1795 सत्रह सौ पंचानवे को हुआ था and he was died in 1821 1821 को इनका निधन हुआ था और वे लंदन से बिलोंग करते हैं। poetry सेक्शन का जो नेक्स्ट चैप्टर है वो एन एपिटाफ है, जो थोड़ा सा कट गया है। एन एपिटाफ वाल्टर डेला मेयर के द्वारा लिखा गया है। वाल्टर डेला मेयर का जन्म 1873 1873 में हुआ था and he was died in 1956 1956 में उनका निधन हुआ था। ही बिलोंग टू इंग्लैंड वे भी इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। Next chapter the soldier the soldier Rupert Brooke के द्वारा लिखा गया। उनका जन्म 1887 1887 में हुआ था and he was died in 1915 1915 में उनका निधन हुआ था। ही बिलोंग टू इंग्लैंड वे भी इंग्लैंड से बिलोंग करते थे। हमारा चैप्टर नंबर जो नेक्स्ट है poetry सेक्शन का Macavity the mystic cat T S Eliot के द्वारा लिखा गया। टी एस एलियट का जन्म 1888 अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था and he was died in 1965 उनका निधन 1965 को हुआ था और वे यूनाइटेड स्टेट से बिलोंग करते थे, संत लुइस से बिलोंग करते थे। हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है fire him fire him Keki N Daruwalla के द्वारा लिखा गया है। इनका जन्म 1937 उन्नीस सौ सैंतीस को हुआ था और वे एलाइव है। उनकी उम्र जो है 83 इयर्स है और वे इंडिया से बिलोंग करते हैं। हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है एस्नेक एस्नेक डी एच लॉरेंस के द्वारा लिखा गया है। इनका जन्म 1885 1885 में हुआ था and he was died in 1930 1930 को इनका निधन हुआ था। ही बिलोंग टू इंग्लैंड ये भी इंग्लैंड से बिलोंग करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो हमारा जो poetry सेक्शन का जो लास्ट चैप्टर है माई ग्रैंड मदर्स हाउस मेरे दादी माँ का घर, इस चैप्टर के माध्यम से कमला दास अपने दादी माँ के प्यार और अपने दादी माँ के घर को याद करती है। कमला दास का जन्म 1934 उन्नीस सौ चौंतीस में हुआ था और उनका निधन 2009 में हुआ था। वह भी इंडिया से बिलोंग करती है। तो आज के लिए इतना ही। टेक केयर, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, take care.